कि आधनिय अध्यक जी भारत के लोग तंत्र में तमांग बुतार चड़ाओ हमने देखे हैं और यह सदन लोग तंत्र की ताकत है लोग तंत्र की ताकत की साक्षी है जन्विश्वास का इकेंद्र बिंदु रहा है इस सदन की विश्वता देखिए और दुनिया के लोगों का आज भी अतलिज होता है यह सदन है जिसमें कभी चार सांसद वाली पार्टी सत्ता में होती थी और सोब सदसे वाली पार्टी विपक्ष में बैठती थी यह भी सामर्थ इस सदन के लोग तंत्र की ताकत का परिच्चे कराता है और यही सदन है जुद्में एक वोट से एक वोट से अटल जी की सरकार गई थी और लोग तंत्र की गरीमा को बढ़ाया था यह भी इसी सदन में होता है आज अनेक छोटी-छोटी रीजिनल पार्टियों का अफ्रतनिदीत वा हमारी देश की विवित्ता को हमारे देश के एस्पिरेशन का एक प्रकारते वह केंद्र बिंद्व बना है कि अधनिया देख जी कि इस देश में दो प्रधान मंत्री ऐसे रहे हैं मुरार जी भाई भी पीसी एक प्रजार से कॉंग्रेस में जीवन खपाया था लेकिन एंटी कॉंग्रेस गवर्म का नेतुत्व कर रहे हैं यह भी इसकी विशेस्ता थी औ और हमारे नर्थिमाराव जी वो तो बिस्त्रा गोल करकर गर जाने की त्यारी कर रहे थे निवरुति की गोश्णा कर चुके थे लेकिन यहीं लोग तंत्र की ताकत देखिए स्थन की ताकत देखिए वो प्रधान मंत्री के रूब में पांट साल हमारी से अधनिया जीग ज दो हजार की साल थी अटल जी की सरकार थी इसी सदन ने तीन राज्यों का गठन सर्वस्षिक्रुति से किया और बड़े उमंग उत्सा से किया जब छत्तिस गड़ की रचना हुई तो उत्सव छत्तिस गड़ ने भी मनाया उत्सव मद्द्रदेश ने भी बढ़ाया जब उत्तराखन की रचना हुई तो उत्सव उत्तराखन ने भी मनाया उत्सव उत्तरप्रदेश ने भी बढ़ाया जब जारखन की रचना हुई तो उत्सव जारखन ने भी मनाया उत्सव विहार ने भी बताया यह हमारे सदन का सामर्त है सब सहामतिका वाताउन बना करके लेकिन कुछ कड़वी यादे वो भी है कि तेलंगना के हक को दबोचने के लिए भारी प्रयास हुए खुन की नदिया भी वही और बनने के बाद न तेलंगना उत्सव मना पाया ना आंद्र उत्सव मना पाया एक कटूता की बीज बो दिये गए अच्छा होता उसी उमंग और उत्सा के साथ हम तेलंगना का निर्मान करते तो एक नई उचाई परा तेलंगना पहुंच चुका होता